सीधी बात, नो बकवास, बात करते हैं कि कल मैंने क्या कहा था और आज क्या हुआ। ओके, अगर आपने आज की मैंने हेजिंग वीडियो ना देखी हो तो प्लीज़ जाके देखिए, बड़ी अच्छी वीडियो है। और कल मैंने आपको जो लेवल्स बताए थे, कल की वीडियो में जाके आप देख सकते हैं कि मैंने बताया था कि पैंतीस हज़ार के नीचे या मार्केट जाए तब आपको ट्रेड करनी है, और पैंतीस तीन सौ के ऊपर जाए तब आपको ट्रेड करनी है, और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल क्लोज होनी चाहिए तभी आपको ट्रेड करनी है, अदरवाइज़ नहीं करनी। तो यहाँ पे जी पैंतीस हज़ार के ऊपर एक तगड़ी कैंडल ने क्लोज दिया। कैसे दिया? सबसे पहले मार्केट ने एक यहाँ पे एक कमज़ोर कैंडल थी नीचे की साइड, मार्केट पर नीचे आई थी यहाँ तक, फिर इसने इस यहाँ पे उसको टच करके ऊपर भग गई यहाँ पे को, ठीक है जी। फिर इसके बाद इसने क्या किया, एक यहाँ पे कैंडल क्लोज की। तो मैंने भी एक ट्रेड ली थी स्कैल्पिंग के तौर पे, ना कि उसके तौर पे। तो इसी बेस पे मैंने वहाँ पे भी जब मैंने हेजिंग की वीडियो बनाई है उसी पे मैंने इसी के बेस पे एक वो मैं इसको एग्जिट किया। क्यों किया? क्योंकि देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये, ये बन गया था, मेरे को पता था कि इस लेवल पे कुछ हो सकता है, ठीक है जी। अगर ये ऊपर की तरफ ही क्लोज होती तो मैं ऊपर की साइड उसको रहने देता, पर मैंने एग्जिट इसलिए किया क्योंकि ये यहाँ पे एक ऐसी कैंडल बनी और मेरा, मेरा फ़ायदा भी हुआ क्योंकि मैंने सही टाइम पे उसको बुक कर लिया था, ठीक है जी। मैंने अपने लेवल्स पे काम किया। फिर मैं खोलता हूँ पाँच मिनट का चार्ट, आपको फ़ायदा कहाँ पे हुआ, लास्ट के वन आवर में। कैसे? तो मैंने ये पैंतीस हज़ार का लेवल ड्रॉ कर रखा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक आपको पता कि सुबह मार्केट नीचे के साइड आई थी पर टच करके ऊपर चली गई, करेक्ट, जो कि आपको साफ साफ दिख रहा होगा। ये प्राइस एक्शन की बहुत कड़ी बात है मैं आपको बताने वाला हूँ। जब मार्केट यहाँ से टच करके एकदम से ऊपर भागी तो आपको दिख रहा होगा कि ये बहुत एक लॉन्ग टेल है, ठीक है जी। यहाँ पे विग है बहुत बड़ी वाली। जब मार्केट उसी के आसपास, जब मार्केट उसी के आसपास आए, पर ऐसे आए जैसे कि ये यहाँ पे आया हुआ है, जैसे कि ये यहाँ पे आया हुआ है एक और दो, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल कहते हैं इसको, जिसमें विक नहीं है, उसमें विक नहीं है जरा से भी। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ एक बार और, इसमें जरा सी भी विक नहीं है। तो एक ये स्ट्रॉन्ग कैंडल है और मार्केट बंद होने वाला है। आप एक दस बीस पॉइंट के लिए आराम से ले सकते हैं और बीस, दस बीस पॉइंट के यहाँ पे सौ अंक नीचे गया गाइस। मैंने यहाँ पे वही स्कैल्पिंग के तौर पे मैंने पाँच सौ क्वान्टिटी ली थी और मेरे को दो तीन पॉइंट्स मिल गए ईजिली। मेरे को जैसा वेट नहीं करना पड़ा, एक सेकंड के अंदर मिल गया। अगर मैं सोच रहा था बाद में कि अगर मैं वेट करता तो आज मैं मेरे पास वन लाख का प्रॉफिट होता, पर कोई दिक्कत नहीं यार। तो अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। ये प्राइस एक्शन लेवल्स होते हैं। अब हम बात करते हैं कल के लेवल से, कल क्या आप लेवल्स पे काम कर सकते हैं। ओके, सिंपल होती है trading, बस आपको अपने इमोशंस पे कंट्रोल होना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि मेरा लॉस नहीं होता, मेरा लॉस हुआ था, कल हुआ था लॉस। कल मैं इसलिए रिकॉर्डिंग भी नहीं कर पाया, रिकॉर्डिंग थोड़ी बहुत की थी पर लॉस के टाइम पे हुई है, फिर मेरा मन नहीं किया डालने का। अब की बार मैं क्या करूँगा, अगर मैं लॉस होता है तो मैं दिखाऊंगा कि मेरा क्या सेंटीमेंट रहता है, ताकि आपको भी समझ में आ पाए कि हाँ उससे कैसे उबर पाना। क्योंकि लोग लॉस करवा बैठते हैं, फिर वो अगले दिन से किसी से बात नहीं करते, तो ये बात थोड़ी होती है। पर मैं आपके सामने हूँ, तो बस वही बात है कि मैं कल लॉस वाली वीडियो पोस्ट नहीं कर पाया, मैं अगली बार से करूँगा। वैसे तो मेरा लॉस बहुत कम होता है, फिर भी अगर लॉस होगा मैं दिखाऊंगा। अब फिलहाल बात करते हैं कल क्या हो सकता है मार्केट के अंदर। तो पंद्रह मिनट का चार्ट खोलता हूँ मैं। पंद्रह मिनट का चार्ट बहुत रिलायबल होता है, उसमें हम ट्रस्ट कर सकते हैं। ओके, तो मैं पंद्रह मिनट का चार्ट खोलता हूँ। मार्केट ने आज क्या किया है, जो मैंने कल रेंज बताई थी, सुबह तक तो सब ठीक था, सुबह तक वो इसी रेंज में चल रहा था, लग रहा था कि आज वो फिर से इसी रेंज में रहेगा और कल एक्सपायरी बढ़िया हो जाएगी, पर यार वो नीचे आके क्लोजिंग आई है। इसका मतलब ये नहीं कल गैप डाउन होगा, ये हो सकता है कि एक ट्रैप हो, यहाँ पे यूँ कह के ट्रैप हो, तो लोगों ने सोचा होगा पुट ले लेते हैं और पुट ले लिया होगा। पर अभी भी आप देखोगे एस जी एक्स निफ्टी, जो कि हमारे निफ्टी का एक हमशक्ल होता है, तो उससे आप ये पता लगा सकते हैं कि सुबह क्या हो सकता है। ओके, तो वो चल रहा है प्लस में, जो कि यहाँ पे चल रहा है, तो मतलब कि सुबह कुछ एक गैप अप हो सकता है। तो मैं भी जो ट्रेड लेता हूँ बी टी एस टी के लिए अपने साथियों की, तो मैंने नहीं ली क्योंकि कन्फ्यूजन बहुत था, इसलिए नहीं ली। तो फिलहाल अब लेवल्स की बात है, लेवल्स क्या आते हैं, तो लेवल्स मैं अब भी यही रखना चाहूँगा, पैंतीस हज़ार तीन सौ और पैंतीस हज़ार। सबसे पहले बात आती है कि सुबह क्या होने वाला है। देखो सुबह गैप अप ही होगा जहाँ तक भी है, क्योंकि अब मैंने देखा है गैप अप ही होगा और पैंतीस हज़ार के ऊपर मार्केट खुलने वाला है इसी रेंज के अंदर। ठीक है जी, 99% चांस है कि वो इसी रेंज के अंदर खुलेगा। फिर आपको यही लेवल्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कौन से वाले, एक तो ये आपका पैंतीस तीन सौ, पैंतीस तीन सौ के ऊपर कोई कैंडल क्लोज करे तो अब की बार शायद चांस है कि वो पैंतीस पाँच सौ तक, पैंतीस छः सौ तक जाएगा ही जाएगा, क्योंकि ये सेकंड टाइम इसका अटैम्प्ट होगा। एक बार अटैम्प्ट इसका यहाँ पे हो गया, यहाँ से ये गिरा था, ये फर्स्ट टाइम इसको तोड़ने की कोशिश करी, नहीं जा पाया। अब सेकंड टाइम जब आएगा तो पूरे चांस है कि वो ऊपर जा सकता है। ठीक है, तो पैंतीस तीन सौ का लेवल आपका एक अच्छा ऊपर लेवल है। अब बात करें अगर मार्केट यहीं पे खुल के, इस रेंज के अंदर खुल के नीचे के साइड फिर से क्रॉस करता है, तो नीचे के साइड भी आपको अच्छे टारगेट मिल सकते हैं। ये कॉल का लेके मत बैठो, ये कॉल ही साइड लेनी है। अगर मार्केट यहीं बीच में खुल के, यहीं बीच में खुल के और नीचे आता है तो फिर से आपको ट्रेड ले लेनी है कहाँ तक के लिए, यहाँ तक के चौंतीस आठ सौ तक की। और ये लेवल्स बहुत अच्छे हैं, मैं इन पर खुद ट्रेड करूँगा। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो मैं आपको कल खुद ट्रेड करके दिखाऊंगा इन पर, करेक्ट। ये तो होगा लेवल्स। अब बात करते हैं अगर मार्केट इस रेंज में नहीं खुला, मैं कॉन्फिडेंस दिखा रहा हूँ इस लेवल खुलने, रेंज में खुलने का, पर नहीं खुला, खुल यहाँ पे गया तो क्या करोगे सर? मैं क्या करूँगा, चौंतीस आठ सौ का वेट करूँगा। चौंतीस आठ सौ का मैं नहीं करूँगा, चौंतीस नौ सौ का करूँगा भाई। चौंतीस नौ सौ पे ही आज ये थोड़ा सा ठहरा है। अगर इसको गिरना होता ना तो ये यहाँ तक गिर जा, गिर जाता आराम से, पर ये चौंतीस नौ सौ पे आके ठहरा है, तो चौंतीस नौ सौ मेरे लिए एक इम्पोर्टेंट लेवल है। तो अब मार्केट अगर चौंतीस नौ सौ पचास के आसपास खुलता है और चौंतीस नौ सौ को क्रॉस करता है तो मैं इंटरडे के लिए बीस से तीस पॉइंट के ट्रेड कर सकता हूँ। बीस से तीस पॉइंट का फिर आपको पचास साठ पॉइंट मिल सकते हैं, आराम से मिल जाएंगे। ठीक है जी, तो ये हो गए डाउन साइड के, और अप साइड के लिए पैंतीस तीन सौ को हर हाल में क्रॉस करना ही पड़ेगा। बात आती है पैंतीस तीन सौ के ऊपर ही खुल जाए, क्या पता भाई कि अच्छा गैप अप हो जाए, तो उसके लिए भाई पैंतीस छः सौ के लिए आराम से जाएगा। ठीक है, पैंतीस छः सौ का लेवल बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ पर गैप था वो फिल हो जाएगा। तो ये लेवल्स आपके लिए हैं, बता दिया है मैंने। एक बार वीडियो को दोबारा देखो, नहीं समझ में आया तो, और कोई भी दिक्कत हो मेरे को रिकॉर्ड करके व्हाट्सएप पे कर दो, मैं उसका रिप्लाई कर दूँगा। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद।